आदाब नाज़रीन, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी की जानिब से पेश किए जाने वाले हमारे इस तालीमी प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। आज का सबक बीए और बीकॉम के निसाब से लिया गया है। आज का मौजू है तफ़ाउल पैदावार। पैदावार किसी भी मईशत का निहायत ही ज़रूरी फ़अल है। माशी नज़रियात के तालिब इल्म की हैसियत से हमको पैदावार के इस्तिलाही मानों और दाखिलात व हासिलात के दरमियान बाहमी ताल्लुक़ का मुताला करना चाहिए। आप नज़रिया पैदावार के मशमूलात और उसकी मुनासिबत व मौज़ूनियत का भी मुताला करेंगे। एक मुतग़य्यिर दाखिल यानी आमिल पैदाइश इनपुट से पैदाइश के बारे में भी आपको वाकिफ़ करवाया जाएगा। आप मुतग़य्यिर तनासुबात और मुख्ततम हासिलात व के क़वानीन का भी मुताला करेंगे, जिनकी वजाहत के लिए जुमला, औसत और मुख्ततम पैदावारों यानी total, average and marginal products के तसव्वुरात से भी आपको वाकिफ़ करवाया जाएगा। पैदाइश दौलत का मफ़हूम, मीनिंग ऑफ प्रोडक्शन। इस्तेमाल के काबिल मुख्तलिफ़ अशिया और ख़िदमात की तख्लीक से पैदाइश यानी प्रोडक्शन से मुराद ली जा सकती है। दूसरे अल्फाज में पैदाइश से मुराद दाखिलात, इनपुट्स, मिसाल के तौर पर मेहनत, मशीन, ख़ाम माल को हासिलात यानी आउटपुट में तब्दील कर देना है। लेकिन ख़ाम माल को सिर्फ मादी शक्ल व सूरत या मुजस्सिम शय में बदल देना ही पैदाइश नहीं, बल्कि अमल पैदाइश में दाखिल और हासिल गैर मादी शक्ल खिदमत या सर्विस पर भी मुबनी हो सकते हैं। कानून और तिब्बी खिदमात की मिसाल लीजिए, जहां दाखिल और हासिल दोनों गैर मादी शक्ल इख्तियार करते हैं। बस पैदाइश से मुराद सिर्फ मादी अशिया की तख्लीक ही नहीं, बल्कि माशी सरगर्मियों में मशगूल मुख्तलिफ़ पेशेवराना खिदमात जैसे वकील, डॉक्टर, एक्टर, हजाम, मौसीक़ार वगैरह भी इसमें शामिल हैं। अमल पैदाइश मुख्तलिफ़ अलनौ शक्लें अख्तियार कर सकता है। मसनूआत की तैयारी, तैयारी का शोबा ख़ाम माल ख़रीद कर नीम तैयार अशिया यानी सेमी फिनिश्ड प्रोडक्ट की तख्लीक करते हुए पैदाइश में मशगूल हैं। दूसरा आमिल जो इन नामुकम्मल मसनूआत को ख़रीद कर तैयार मसनूआत यानी फिनिश्ड प्रोडक्ट पैदा करता है, वो भी पैदाइश में मशगूल है। मज़कूरा मिसालों में अशिया मादी नौइयत रखती हैं। शय की एक मुकाम से दूसरे मुकाम तक नकल पजीरी खिदमत की पैदाइश यानी प्रोडक्शन ऑफ सर्विस है। पैदाइश दौलत का मफ़हूम, इस्तेमाल के काबिल मुख्तलिफ़ अशिया और खिदमात की तख्लीक से पैदाइश या प्रोडक्शन मुराद ली जा सकती है। दूसरे अल्फाज में पैदाइश से मुराद दाखिलात, इनपुट्स, मिसाल के तौर पर मेहनत, मशीन, ख़ाम माल को हासिलात या आउटपुट में तब्दील कर देना है।
लेकिन ख़ाम माल को सिर्फ मादी शक्ल व सूरत या मुजस्सिम शय में बदल देना ही पैदाइश नहीं, बल्कि अमल पैदाइश में दाखिल और हासिल गैर मादी शक्ल खिदमात या सर्विस पर भी मुबनी हो सकते हैं। क़ानून और तिब्बी खिदमात की मिसाल लीजिए, जहाँ दाखिल और हासिल दोनों गैर मादी शक्ल रखते हैं। बस पैदाइश से मुराद सिर्फ मादी अशिया की तख्लीक ही नहीं, बल्कि मुआशी सरगर्मियों में मशगूल मुख्तलिफ़ पेशा खिदमात जैसे वकील, डॉक्टर, एक्टर, हजाम, मौसीकार वगैरह भी इसमें शामिल हैं। अमल पैदाइश मुख्तलिफ़ अल्लों शक्लें इख्तियार कर सकता है। मसनूआत की तैयारी का शोबा ख़ाम माल ख़रीद कर नीम तैयार अशिया यानी सेमी फिनिश्ड प्रोडक्ट की तख्लीक करते हैं, पैदाइश में मशगूल हैं। दूसरा आमिल जो इन नामुकम्मल मसनूआत को ख़रीद कर तैयार मसनूआत या फिनिश्ड प्रोडक्ट पैदा करता है, वो भी पैदाइश में मशगूल हैं। मज़कूरा मिसालों में अशिया मादी नौइयत रखती हैं। शय की एक मकाम से दूसरे मकाम तक नकल पजीरी खिदमत की पैदाइश प्रोडक्शन ऑफ सर्विस है। एक कोयले का व्यापारी बज़ात ख़ुद तो कुछ नहीं करता, मगर कोयले को कोयले की कान से मार्केट तक मुंतकिल करता है। इसी तरह एक मछेरा मछली को समंदर से मार्केट तक मुंतकिल करता है। इनकी सरगर्मियों को भी पैदाइश कहलाती हैं। शय को मुस्तकबिल की फ़रोख्त या सर्फ के लिए महफूज करना भी पैदाइश है। इसी तरह थोक कारोबार या होलसेलिंग, चिल्लर कारोबार, रिटेलिंग और माल को पैक करना भी माशी सरगर्मियों की मिसालें हैं। इफ़ादे की तख्लीक को पैदाइश के वसी मानों की तारीफ़ के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। पैदाइश दौलत का नज़रिया, थियरी ऑफ प्रोडक्शन। पैदाइश का अमल दाखिलात के इस्तेमाल से हासिलात की तख्लीक पर दलालत करता है। पैदाइश दौलत का नज़रिया मसला इंजीनियरिंग मालूमात से शुरू होता है। अब सवाल ये है कि अगर मेहनत, ज़मीन और दीगर दाखिलात जैसे मशीन या ख़ाम माल की किसी कदर मकदार रखते हैं तो इन दाखिलात के ज़रिए किसी मखसूस शय की कितनी मकदार हासिल की जा सकती है। शुरुआत के तौर पर टेक्नोलॉजी की हालत को दी हुई फ़र्ज़ कर सकते हैं और अपने दिए हुए दाखिलात की मकदार के लिहाज से यह दरियाफ़्त कर सकते हैं कि इन ये इस्तेमाल से हासिलात यानी पैदावार की कितनी बेशतरीन मकदार काबिल हसूल है। पैदाइश का नज़रिया पैदाइश दौलत के क़वानीन पर मुश्तमिल होता है या दूसरे अल्फाज में दाखिलात और हासिलात के दरमियान बाहमी रिश्ते की बाबत तमीम तमीमात जनरलाइजेशन से ताल्लुक़ रखता है। इसीलिए दाखिलात और हासिलात के दरमियान मादी रिश्तों की उमूमी वजाहत नज़रिया पैदाइश के मौजू बहस या सब्जेक्ट मैटर की शक्ल इख्तियार कर लेता है। दाखिलात इनपुट से मुराद अमल पैदाइश में इस्तेमाल की जाने वाली वो तमाम चीज़ें हैं जिनसे मादी अशिया या खिदमात तैयार की जाती हैं। कुछ दाखिलात मईशत के चंद दीगर पैदा कुनिंदों की हाल हाल में तैयार की गई अशिया और खिदमात पर मुश्तमिल होते हैं, जिन्हें हम दरमियानी दाखिलात यानी इंटरमीडिएट इनपुट्स कहते हैं। ज़मीन, मेहनत, असल और तंजीम यानी land, labour, capital and organisation ऐसे दाखिलात हैं जो इब्तदाई दाखिलात यानी प्राइमरी इनपुट्स कहलाते हैं। इब्तदाई दाखिलात को आमलीन पैदाइश यानी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शंस भी कहते हैं।
किसी बढ़ई कारपेंटर की मिसाल लीजिए जो कुर्सियाँ बनाता है। कुर्सियों की तैयारी या पैदाइश में इस्तेमाल की जाने वाली चीज़ें जैसे लकड़ी, कील, जाल, पॉलिश दरमियानी दाखिलात हैं, जबकि बढ़ई की मेहनत, कारखाने की जगह, आलात व औज़ार और कुर्सियों की तैयारी की शुरुआत यानी इनिशिएटिव इब्तदाई दाखिलात की मिसालें हैं। तफ़ाउल पैदाइश यानी Production Function. पैदाइश के नज़रिए में दाखिलात और हासिलात के बाहमी रिश्तों की वजाहत के लिए तजवीज़ या क़ियास के तौर पर जिस तज्ज़ियाती आले का इस्तेमाल किया जाता है उसे तफ़ाउल पैदाइश या Production Function कहते हैं। तफ़ाउल पैदाइश दाखिलात और हासिलात की मक़दारों के दरमियान तफ़ाउली रिश्ते यानी फंक्शनल रिलेशनशिप को ज़ाहिर करता है या किसी पैदाइश इकाई के मादी दाखिलात और मादी हासिलात के दरमियान तफ़ाउली रिश्ते को बयान करता है। गोया तफ़ाउल पैदाइश इस बात की सराहत करता है कि दी हुई टेक्नोलॉजी और दाखिलात की मक़दारों का इस्तेमाल करके कोई पैदाइशी फ़र्म वक्त की फ़ी इकाई पर किसी शय की कितनी बेशतरीन मादी मक़दार पैदा कर सकता है। तफ़ाउल पैदाइश कई शक्लों जैसे जदवल या टेबल, ग्राफिक लकीर, ख़ौस के अलावा अलजिब्रा की मसावत पर भी मुश्तमिल होता है और इसकी हर शक्ल को दूसरी शक्ल में तब्दील किया जा सकता है, क्योंकि ये तमाम शक्लें मज़कूरा मज़हर फिनोमिना के बयान के मुख्तलिफ़ अंदाज़ हैं। तफ़ाउल पैदाइश की अलजिब्राई तरीक़े से तशरीह के लिए हम मिसाल के तौर पर यह फ़र्ज़ करते हैं कि सोने की कानकनी करने वाली कोई फ़र्म असल यानी के और मेहनत एल पर मुश्तमिल सिर्फ दो ही दाखिलात इस्तेमाल करती है, तो आम तरीक़े के लिहाज से इस फ़र्म के तफ़ाउल पैदाइश की अलजिब्राई मसावत हो गई Q is equal to F of K L, जहां Q से वक्त की फ़ी इकाई पर सोने की मक़दार पैदाइश और K से वक्त की फ़ी इकाई पर असल का इस्तेमाल और L से वक्त की फ़ी इकाई पर मेहनत का इस्तेमाल मुराद है। मज़कूरा तफ़ाउल पैदाइश तजवीज़ या क़ियास के तौर पर बयान करता है कि K असल और L मेहनत की दी हुई मक़दार से सोने की बेशतरीन मक़दार यानी Q पैदा की जा सकती है। हम दूसरी मिसाल से भी तफ़ाउल पैदाइश पर गौर कर सकते हैं। फ़र्ज़ कीजिए कि कोई फ़र्म जो लकड़ी के मेज़ों की पैदावार कर रही है, उसका तफ़ाउल पैदाइश मेज़ों की बेशतरीन तादाद पर मुश्तमिल होगा, जिनको इनकी तैयारी के लिए दरकार दिए गए मुख्तलिफ़ दाखिलात जैसे लकड़ी, वार्निश, मेहनत की मुद्दत, मशीन के इस्तेमाल की मुद्दत के ज़रिए पैदा किया जा सकता है। तफ़ाउल पैदाइश के सिलसिले में दो बातें ज़हन नशीन रखना ज़रूरी है। पहला है, तफ़ाउल पैदाइश पर हमेशा मखसूस वक्त की मुद्दत के लिहाज से गौर करना चाहिए, क्योंकि तफ़ाउल पैदाइश मखसूस वक्त की मुद्दत में दाखिलात के बहाव यानी फ़्लो ऑफ इनपुट्स के नतीजे में हासिल होने वाले हासिलात के बहाव यानी फ़्लो ऑफ आउटपुट को ज़ाहिर करता है। दूसरा है, टेक्नोलॉजी के दर्जे के एतबार से किसी पैदाइशी इकाई के तफ़ाउल पैदाइश का तअय्युन होता है।
जब टेक्नोलॉजी में तरक्की होती है तो तफ़ाउल पैदाइश भी तब्दील हो जाता है। इसके नतीजे में दिए हुए दाखिलात से ज़्यादा मकदार में पैदावार हासिल होती है या दिए हुए मकदार पैदावार को हासिल करने के लिए दाखिलात की कम मकदार इस्तेमाल की जा सकती है। मुअय्यन और मुतग़य्यिर दाखिलात यानी फ़िक्स्ड एंड वेरिएबल इनपुट्स। अमल पैदाइश के तज्ज़िए के लिए मुअय्यन और मुतग़य्यिर दाखिलात की हैसियत से इनकी ज़ुमराबंदी अहमियत की हामिल है। मुअय्यन मुतग़य्यिरा फ़िक्स्ड वेरिएबल की तारीफ़ के मुताबिक ये एक ऐसा आमिल है जिसकी मकदार को हासिलात की मतलूबा मकदार में तब्दीली के नतीजे में फौरी तब्दील नहीं किया जा सकता। तज्ज़ियाती सहूलत सहूलतों की खातिर हमें यह सूरत हासिल हासिल दी गई है कि न इसलिए कि कोई भी मुतग़य्यिर कुल्लियतन हमेशा के लिए मुअय्यन होता है। फैक्ट्री की इमारत, मशीनरी, असल ख़ाइम और इंतज़ामिया मुअय्यन दाखिलात की ऐसी मिसालें हैं जिनमें फौरी तौर पर कमी पेशी नहीं की जा सकती। मुतग़य्यिर दाखिल ए वेरिएबल इनपुट। दूसरी तरफ मुतग़य्यिर दाखिलात से मुराद ऐसे दाखिलात हैं जिनकी मकदार को हासिलात की मतलूबा मकदार में तब्दीली के साथ जवाबी तौर पर इसके साथ ही तब्दीली किया जा सकता है। बेमहारत मेहनत, ख़ाम माल और नीम नीम या अदना महारत पर मुबनी मेहनत मुतग़य्यिर दाखिलात की तब्दीली के साथ जवाबी तौर पर इसके साथ ही तब्दीली किया जा सकता है। बेमहारत मेहनत, ख़ाम माल और नीम अदना महारत पर मुबनी मेहनत मुतग़य्यिर दाखिलात की मिसालें हैं। क़लील मुद्दत और तवील मुद्दत, the short run and long run period. जिस तरह मुअय्यन और मुतग़य्यिर दाखिलात के फ़र्क के तसव्वुर से हम वाकिफ़ हो चुके हैं, इसी तरह क़लील मुद्दत और तवील मुद्दत के फ़र्क के तसव्वुर से भी वाकिफ़ वाक़िफ़ियत ज़रूरी है। क़लील मुद्दत शॉर्ट रन से मुराद ऐसी मुद्दत है जिसमें एक या चंद आमलीन पैदाइश मुअय्यन हैं। इस लिहाज से क़लील मुद्दत में हासिलात में तब्दीली मुतग़य्यिर दाखिलात के इस्तेमाल में तब्दीली का नतीजा है। मिसाल के तौर पर अगर कोई पैदाइश इकाई क़लील मुद्दत में पैदावार में वुसअत चाहती है तो इसका मतलब यह है कि फ़र्म प्लांट के साइज़ और आलात व औज़ार की मकदार में तब्दीली लाए लाए बग़ैर मज़दूरों यानी लेबर से ज़्यादा वक्त तक काम लेते हुए पैदावार में वुसअत पैदा कर सकती है। इसी तरह अगर क़लील मुद्दत में पैदावार में तख़फ़ीफ़ करना हो तो कुछ ख़ास मज़दूर को काम से बेदखल या अलहदा किया जा सकता है, लेकिन मुअय्यन आमलीन पैदाइश जैसे फैक्ट्री की इमारत और मशीनों वगैरह को फौरी तौर से पर अलहदा नहीं किया जा सकता है। तवील मुद्दत या लॉन्ग रन की तारीफ़ इस तरह बयान की गई है कि इस मुद्दत में तमाम दाखिलात को मुतग़य्यिर आमलीन आमलीन की तरह समझा जाता है। तवील मुद्दत में पैदावार में कुछ इस अंदाज से तब्दीलियाँ लाई जा सकती हैं जो पैदा कुनिंदों के लिए बहुत ज़्यादा मुनाफा बख्श हों। मिसाल के तौर पर क़लील मुद्दत में पैदा कुनिंदा मौजूदा प्लांट से फ़ी दिन सिर्फ ज़्यादा घंटों तक काम लेते हुए पैदावार में वुसअत पैदा करने के काबिल हो सकता है, जैसे जिसके लिए वो कारिंदों को औक़ात कार से ज़्यादा काम ओवर टाइम ज़्यादा शरह से मुआवजा अदा करता है। लेकिन तवील मुद्दत में पैदावार में इजाफ़ा करने के लिए ज़ायद पैदावारी गुंजाइश की मशीन नस्ब की जा सकती है, जो ज़्यादा किफ़ायत बख्श तरीक़ा और इस तरह फिर काम के आम दिनों की तरह हालात नॉर्मल हो जाते हैं। पैदाइश के नज़रिए में क़लील मुद्दत और तवील मुद्दत की तफरीक बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है, क्योंकि यह तसव्वुर हमें फ़र्दन फ़र्दन क़लील मुद्दत तफ़ाउल पैदाइश और तवील मुद्दत तफ़ाउल पैदाइश यानी short run production function and long run production function से मुतारिफ़ कराता है। क़लील मुद्दती तफ़ाउल पैदाइश मुतग़य्यिर आमिलीन और हासिलात के तफ़ाउली रिश्ते यानी फंक्शनल रिलेशनशिप को बयान करता है, जिसको क़ानून मुतग़य्यिर तनासुब या लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शंस और क़ानून तश्कील हासिल लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न्स भी कहते हैं। तवील मुद्दती तफ़ाउली पैदाइश में नई और जदीद मशीनों से पैमाना पैदावार यानी स्केल ऑफ प्रोडक्शन बढ़ा दिया जाता है तो फर्म को कुछ किफ़ायत यानी इकोनॉमीज़ हासिल होने लगती हैं। तवील मुद्दती तफ़ाउली पैदाइश पैमाना पैदावार और हासिलात के तफ़ाउली रिश्ते की वजाहत करता है। मुतग़य्यिर तनासुबात के क़ानून का बयान यानी statement of law of variable proportions. मुतग़य्यिर तनासुबात का क़ानून इस वक्त अमल पज़ीर होता है जब मुअय्यन और मुतग़य्यिर दाखिलात के दरमियान तग़य्युर वाक़ होता है। इस क़ानून के मुताबिक दीगर आमिलीन या दाखिलात की मक़दार बरक़रार रखते हुए जब किसी मुतग़य्यिर दाखिल आमिल पैदाइश की मक़दार मसावी मीज़ान के साथ बढ़ा दी जाती है तो जुमला पैदावार बढ़ती है, लेकिन एक नुक्ते के बाद घटती हुई शरह से बढ़ती है। इस क़ानून को दूसरी तरह से यूँ भी बयान किया जा सकता है कि मुअय्यन आमिलीन की मक़दारें बरक़रार रखते हुए जब किसी मुतग़य्यिर आमिल की ज़्यादा से ज़्यादा इकाइयाँ इस्तेमाल की जाती हैं तो हम ऐसे नुक्ते पर पहुँच जाते हैं जिसके आगे मुख्ततम पैदावार यानी मार्जिनल प्रोडक्ट, औसत पैदावार यानी एवरेज प्रोडक्ट और बिलाखिर जुमला पैदावार टोटल प्रोडक्ट घटती जाती हैं। जुमला, औसत और मुख्ततम पैदावार यानी total, average and marginal product. क़ानून मुतग़य्यिर तनासुबात का तज्ज़िया करने के पहले तालिब इल्म को जुमला, औसत और मुख्ततम पैदावार के तसव्वुरात पर कामिल उबूर हासिल होना चाहिए। एक मिसाल के ज़रिए इन तसव्वुरात की तशरीह की जा रही है कि एक किसान चार हेक्टेयर ज़मीन पर एक ट्रैक्टर और मज़दूरों की बदलती हुई तादाद के साथ गेहूं की काश्त कर रहा है। हम गेहूं की पैदावार की सतह का मादी इकाइयों में तज्ज़िया करेंगे।
जदवल में चार हेक्टेयर ज़मीन पर गेहूं की पैदावार टनों में। जदवल में आप देख सकते हैं कि इस चार हेक्टेयर क़ता ज़मीन पर मज़दूरों की मुख्तलिफ़ तादाद के साथ जुमला पैदावार कैसे तब्दील होती है। जैसे जैसे मज़दूरों की तादाद में इजाफ़ा होता है, होता जाता है, जुमला पैदावार बढ़ती जाती है। यहाँ तक कि छः मज़दूरों के इस्तेमाल से बेशतरीन सतह छियासठ टन तक पहुँच जाती है और सातवां मज़दूर जुमला पैदावार में कोई इजाफ़ा नहीं करता। इसके बावजूद अगर हम आठवें मज़दूर को काम पर लगाने के लिए इसरार करते हैं तो जुमला पैदावार घटकर चौंसठ टन हो जाती है। जदवल में आप दी गई मालूमात शक्ल के ज़रिए वाज़ेह की गई है। ओ एक्स के महवर पर मज़दूरों की तादाद, ओ वाई के महवर पर गेहूं की जुमला पैदावार को पेश किया गया है। मज़दूरों की मुख्तलिफ़ तादाद के ज़रिए इनकी सतह पैदावार को क़ौस में पेश किया गया है। क़ौस में दिए गए नुक़ात से मुंसलिक अदाद मज़दूरों की मुख्तलिफ़ तादाद के ज़रिए मुहासला सतह पैदावार की नुमाइंदगी की जाती है। शक्ल में दस अशारिया एक के नुक़्ते से मुराद ये है कि एक मज़दूर के ज़रिए दस टन गेहूँ पैदा किया गया। इसी तरह चौबीस अशारिया दो के नुक़्ते से मुराद दो मज़दूर के इस्तेमाल से चौबीस टन गेहूँ पैदा किया गया वग़ैरह। जदवल से हम औसत पैदावार यानी एवरेज प्रोडक्ट और मुख्ततम पैदावार यानी मार्जिनल प्रोडक्ट के बारे में मालूमात हासिल कर सकते हैं, जिन्हें जदवल में पेश किया गया है और जिसकी तशरीह शक्ल के ज़रिए दी गई है। जदवल चार हेक्टेयर ज़मीन पर गेहूं की जुमला औसत और मुख्ततम पैदावार। जदवल में काम पर लगाए गए मज़दूरों की तादाद, ज़मीन, मज़दूर तनासब, जुमला पैदावार और औसत, औसत पैदावार और मुख्ततम पैदावार यानी number of labourers employed, land labour ratio, total output, average product and marginal product पर मुश्तमिल है। जदवल में कॉलम नंबर दो ज़मीन मज़दूर तनासुब यानी लैंड लेबर रेशियो बता रहा है। चार हेक्टेयर पर मुश्तमिल ज़मीन का रकबा मुअय्यन आमिल और काम पर लगाए गए मज़दूरों की तादाद यानी मुतग़य्यिर आमिल है जो बढ़ती रहती है। मज़दूरों की मुख्तलिफ़ सतहों पर ज़मीन मज़दूर तनासुब हासिल करने के लिए हम चार हेक्टेयर ज़मीन को काम पर लगाए गए मुख्तलिफ़ सतहों की मज़दूरों की तादाद से तक़सीम करते हैं। कॉलम नंबर तीन को कॉलम नंबर एक से तक़सीम करने से औसत पैदावार हासिल हो सकती है। मुख्ततम पैदावार हासिल करने के लिए एक्स मज़दूरों की पैदा करदा जुमला मक़दार को एक्स प्लस वन मज़दूरों की जुमला पैदावार से तफरीक करते हैं, जहां एक्स मज़दूरों से मुराद एक, दो, तीन, चार ता सात है। जदवल के औसत और मुख्ततम पैदावार के अदाद को ज़मीन मज़दूर तनासुब यानी लैंड लेबर रेशियो और काम पर लगाए गए मज़दूरों की तादाद के साथ शक्ल में दिखाया गया है। ओ एक्स के महवर पर काम लगाए गए मज़दूरों की तादाद और ओ वाई के महवर पर गेहूं की औसत और मुख्ततम पैदावार टनों में का तखमीना किया गया है। ओ एक्स के महवर से नीचे के ख़ते पर लगाए गए मज़दूरों से ताल्लुक़ रखने वाले ज़मीन मज़दूर तनासुबात यानी लैंड लेबर रेशियोज़ दिए गए हैं। औसत पैदावार क़ौस यानी एवरेज प्रोडक्ट कर्व के ज़रिए काम पर लगाए गए मज़दूरों की तादाद और औसत पैदावार को दिखाया गया है और मुख्ततम पैदावार के आदाद को मुख्ततम पैदावार क़ौस यानी मार्जिनल प्रोडक्ट कर्व के ज़रिए दिखाया गया है। आसानी के साथ हम इस बात का मुशाहिदा कर सकते हैं कि इब्तिदा में मुख्ततम पैदावार बढ़ती है यानी पंद्रह के मसावी हो जाती है और जब तीन मज़दूरों को काम पर लगाया जाता है तो यह मुनफी यानी दो मसा दो के मसावी हो जाती है। तीन मज़दूरों के काम लेने तक औसत पैदावार बढ़ती रहती है और जब चार मज़दूर को काम पर लगाया जाता है तो औसत पैदावार मुख्ततम पैदावार तेरह के मसावी हो जाती है और इसके बाद औसत पैदावार घटना शुरू होती है। या ये बात भी काबिल गौर है कि जब हम मबदा से दूर हो जाते हैं तो ज़मीन मज़दूर तनासुब यानी लैंड लेबर रेशियो घटता जाता है। पैदाइश दौलत के तीन मरहले यानी तीन स्टेजेस ऑफ प्रोडक्शन। पैदाइश की मज़कूरा तशरीह से हम पैदाइश के तीन मरहलों की आसानी से शनाख्त कर सकते हैं। शक्ल पर गौर कीजिए जिसमें पैदाइश के तीन मरहले दिखाए गए हैं। हम जुमला पैदावार क़ौस यानी टोटल प्रोडक्ट कर्व से शुरू करते हैं। इस क़ौस पर नुक्ता ए तक जब दाखिलात की ज़्यादा मकदार पर लगाई जाती है तो जुमला पैदावार बढ़ती हुई शरह से बढ़ती है। नुक्ता ए से नुक्ता बी तक जुमला पैदावार में इजाफ़े का रुझान जा, जारी है, लेकिन इस इजाफ़े में घटती हुई शरह से बढ़ने का रुझान से नुक्ता बी से नुक्ता सी तक पैदावार तेज़ी से घटती है। नुक्ता सी पर जुमला पैदावार बेशतरीन यानी डिमिनिशिंग मार्जिनल फिजिकल रिटर्न्स का भी नुक्ता है। इसके बाद घटती है और एक मरहला के बाद मुनफी हो जाती है। औसत पैदावार बढ़ती रहती है यहाँ तक कि नुक्ता ई पर बेशतरीन सतह पर पहुँच जाती है जहाँ मुख्ततम पैदावार यानी मार्जिनल प्रोडक्ट और औसत पैदावार मसावी हैं। इसके बाद आगे चलकर यह घटती जाती है और जब पैदावार सिफर हो जाती है तो यह भी सिफर हो जाती है। मज़कूरा बहस की बुनियाद पर पैदाइश के तीन मरहलों को इस तरह बयान किया जा सकता है। पहला मरहला मुतग़य्यिर दाखिल को नुक्ता डी की बाएं जानिब से इस्तेमाल करने के ताल्लुक़ करने से ताल्लुक़ रखता है जहां औसत पैदावार और बेशतरीन सतह हासिल कर लेती है। दूसरा मरहला मुतग़य्यिर दाखिल को नुक्ता ई और नुक्ता एफ़ के दरमियान इस्तेमाल करने से ताल्लुक़ रखता है जहां मुतग़य्यिर दाखिल की मुंतख़ब पैदावार सिफर हो जाती है। तीसरा मरहला मुतग़य्यिर दाखिल को नुक्ता ई की दाएं जानिब से इस्तेमाल करने से ताल्लुक़ रखता है जहां मुतग़य्यिर दाखिल दाखिल की मुख्ततम पैदावार मुनफी है। जुमला पैदावार और मुख्ततम पैदावार और औसत पैदावार की बढ़ती, घटती और मुनफी शक्लें फेजेस कानून मुतग़य्यिर तनासुब के मुख्तलिफ़ मराहिल हैं। इब्तिदा में जुमला पैदावार में बढ़ती हुई शरह से इजाफ़ा होता है और फिर अपने बेशतरीन नुक्ते पर घटती शरह से पहुँच पहुँचती है और इसके बाद घटती रहती है।
अज़ीज़ तलबा और तालिबात, आज के प्रोग्राम में बस इतना ही। अगले प्रोग्राम में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए आदाब।